ओम शांती, बाबा ने आकर हमें पवित्र बनने का संपूर क्यान दिया है, और प्यारिटी की पर्सनलिटी ही सबसे बड़ी पर्सनलिटी है, संचार में भी जो बहुत पवित्र हुए, उनका ही बहुत जादम मान हुआ, सिवा जी की पवित्रता के कारण उनको बहुत बड़ चरित्रवान माना गया। कोई साधू संत भी बहुत अच्छे पवित्र हुवे। संत ज्यानेश्वर बहुत पवित्र हुवे। उनकी पवित्रता का महत्व हो गया। सादू संत, कोई बड़े सन्यासी गुरू, जो बहुत पवित्र हुए, उन्होंने संसार को बहुत कुछ दिया, वो सिष्य बनाने की चक्र में नहीं भते, लेकिन संसार को देनी का उनका स्रेश संकल्प रहा। हम भी देखते हैं सेवाओं में, किसी विशेश बड़ी परस्नलिटी को हम बुलाते हैं, तो उसे बहुत लोग आ जाते हैं, नाम होता है, पेपर्स ब्याता है। पर्सनल्टी की ओर सवा कर्शित होते हैं हमारी पर्सनलिटी है प्यूरिटी हम सब भाई बैनों की प्यूरिटी की ओर सारा संसारा कर्शित होता है हमारी purity हमारे ललाट से चमकती है, हमारे बोल से चमकती है और जो कारिये हम बिन्विन साधनों के द्वारा करते हैं सेवा का, तरन, मन, धन की एनरजी लगा कर करते हैं, समय देते हैं, उससे कई गुना ज़्यादा कारिये हमारी purity की personality करेगी या अकरशित करेगी सभी देवकुल की आत्माओं को, सभी धर्मों की अच्छी आत्माओं को, यह हमारी प्योरिती बहुत ज़्यादा करसित करेगी, तो हम ध्यांदें, हमारे अंदर अवित्रता का बल बढ़ता चला जा रहा हो, और यह बल है, जब हम कर्मेंद्री यह जीत बन जाते हैं, जब हम व्यर्द संकल्पों से मुप्त हो जाते हैं, जब हम साधारन संकल्पों से भी परे रहने लगते हैं, जब हम स्रेश स्वमावन में इस्तित हो जाते हैं, जब एक के सिवाए हमारा कर्शन और कहीं भी नहीं रह जाता है, तो हम ध्यान देंगे अपनी इस महान पर्सनलि प्योरीटी की आओज, प्योरीटी, पहले कर्म से, फिर बोल से भी, संस्कारों से भी, फ्यवाज से भी, और संकल्पों से भी धारन करनी है, बहुत बड़ा सब्जेक्थ है प्योरीटी, इसमें कोई भी निरास बिलकुल न हो, स्वपनों तक भी हमें पवित्र बन्ना है, हमा हमारी शक्तियां कहीं भी नस ना हों, केवल साधनाए करते चलें. मैं इस देह में महमान हूँ, ये देह तो प्रभू की अमानत है, उसने मुझे सेवार्थ दी है, ये करमेंद्रियां भी मेरे कंट्रोल में है, मैं आत्मा इनकी मालिक हूँ, मैं स्वराज अधिकारी हूँ, स्वयम की राजा हूँ, इसकी बहुत अच्छी प्रेक्टिश करते चलेंगे, तो करमेंद्रियों के सभी रसों से भी यम्मोग्त होते चलें, सभी करमेंद्रियों में चाहे वो काम की वासना हो, चाहे क्रोध की हो, चाहे नैनों से क्रिमिनल आई की हो, चाहे कानों से बुरे वचन सुनने की हो, उससे हम मुख्त होते चलें, तो प्योरीटी का बहुत बड़ा बल हमारे अंदर भरता चलेगा, अगर ब्रम्चर ये पालन करने के बाद हमने अपने चित को स्यान तो निर्मल न किया, हम स्थेश्वमान में इस चित न रहे, तो हमारी प्योरिती तो रहती है, उसका संचार को बल भी मिलता है, लेकिन पवितरता का महान बल हमसे दूर रहता है, जबकि यही बल सबसे बड़ा सस्त्र है, इसी के द्वारा प्रकर्ती भी पावन बनती है, और इसी के द्वारा हीरो एक्टर्स विर्सु की स्टेज पर प्रक्ष्यात होंगे, तो आईए आज सारा दिन, यह देहे बाबा की अमानत है, मुझे बाबा से मिली है, मैं तो इसमें गैस्ट हूँ, बस मैं आत्मा इसमें आई हूँ, और मुझे तो अपना कारिये पूर्ण करके इसे छोड कर वापिस चले जाना है, यह अभ्यास आज सारा दिन बहुत अच्छी तरह करेंगे, ऐसा रिदी पन, गंटे में आप तीन चार बार भी कर लें, जिसको बहुत अच्छा योगी बनना हो, इसे कहते हैं, बहुत अभ्यास करना, ऐसे नहीं सबेरे की यार भूल गे, फिर से हमको याद आया, तो इस अभ्यास की आज हम धुन लगाएंगे, और साथ में स्वमान भी लेंगे, मैं अवित्रता का फरिष्टा हूं, ओम श्यांती